नमस्कार, आप देख रहे हैं JANBHAWANA TIMES, आपके साथ मैं हूं अंकिता। कर्नाटक में तीन दिन के हम्पी महोत्सव का आयोजन हुआ। रविवार 29 जनवरी को हम्पी उत्सव का आखिरी दिन था, जहां परफॉर्मेंस के दौरान kailash kher par attack हो गया। दरअसल उत्सव में मौजूद दो लड़कों ने kailash kher के ऊपर बोतल फेंक कर मार दी। उस वक्त kailash kher परफॉर्मेंस दे रहे थे। पूरा मामला क्या है आपको बताते हैं। हम्पी उत्सव में कई जाने माने कलाकार शामिल हुए थे, तो वहीं मशहूर Singer Kailash Kher ने भी अपने गानों से लोगों को झूमने पर मजबूर कर दिया। kailash kher स्टेज पर अपना परफॉर्मेंस दे ही रहे थे कि तभी दो लड़के कन्नड़ गाने की मांग करने लगे। गाने की मांग करते हुए उन्होंने स्टेज पर परफॉर्म कर रहे kailash kher पर पानी से भरी बोतल दे मारी। ये मामला रविवार का है। फिलहाल दोनों लड़कों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। हालांकि इस घटना के बाद हर कोई स्तब्ध है, तो वहीं सुरक्षा को लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर कैसे इतने बड़े कलाकार के ऊपर यह हमला किया गया। सवाल ये भी उठ रहा है कि इन दोनों युवकों को विरोध करने के दौरान ही आखिर क्यों नहीं रोका गया। अगर उन्हें पहले ही रोक दिया जाता तो वो इस तरह की बदसलूकी नहीं कर पाते। हालांकि दोनों आरोपी युवक कौन है ये जानकारी अभी तक सामने नहीं आ पाई है। फिलहाल इन लोगों से पूछताछ की गई है। आपको बता दें कि हम्पी उत्सव की शुरुआत 27 जनवरी को मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई के उद्घाटन के साथ ही हुई थी और 29 जनवरी को उत्सव का आखिरी दिन था। kailash kher ने अपने कई शानदार गानों से लोगों का दिल जीता है। उनका गाया अल्लाह के बंदे हंस दे आज भी लोगों का फेवरेट है। लेकिन kailash kher के साथ हुई इस बदसलूकी पर आपकी क्या राय है और उसके पीछे किसकी गलती है, जरूर बताइए। जुड़े रहिए JANBHAWANA TIMES के साथ। नमस्कार।